बाल आप इनकी पसंद से कटाते हैं? नहीं न, तो चैनल पैकेज़ज डीटेज कंपनी की पसंद के क्यों लेते हैं? पहली बार Tata Sky लाए है True Choice Packages यानि पैकेज भई लो जो पसंद हो Tata Sky इसको लगा डाला तो लाई जिंगल आला दन तेरस साल का सबसे सुनहरा दिन सोना चमके हर पल हर दिन सोना ही लंभू को रोशन करता है जोलर फो जनरेशन बी-सी जोलर ये है डेटवर के दीन और आप देख रहे हैं CNBC आवाज वेल्सम बैक आप देख रहे हैं फेस्टिविल बाजार जहां हम आपको करा रहे हैं दिवाली की तैयारी डेकोरेशन का सामान थो हमने खरीद लिया लेकिन अब बारी आती आपका मू मिठा करने की दिवाली का तियोहार, ऐसे पावन तियोहार में आपके घर में किस तना की मिठाईया होनी चाहिए? आएए देखते हैं दिली के मिठाई की दुकाने दिवाली के सीजन में बिलकुल हाउस फुल मिलेंगी बंगाली मारकेट के जाने माने मिठाई की दुकान, कलेवा का दावा है कि दिवाली के इस सीजन में काजू की बर्फी मिठाईयों की रेस में हर साल अववल आती रही है और इस साल भी काजू की बर्फी काफी डिमांड में है इसी लिए कलेवा 456 रुपए किलो की प्लेन काजू बर्फी के साथ काजू वित बादाम और काजू वित केसर के दो नए वराइटी भी लेकर आया है काजू के हिट होने के पीछे इसके लंबी समय तक खराब नहीं होने की क्वालिटी है पिछले कुछ सालों में कम मीठे का भी चलन खोब जोर पकड़ रहा है और इसी लिए कलेवा कम मीठे वाले शाही रजगुले लेकर आया है साथ ही शुगर फ्री मिठाईया भी है जिसमें आर्टिफिशल स्वीटनर नहीं बलकि मिठाई की मौझूदा इंड्रीडियन से ही नाच्रिल मिठास दाने की कोशिश की गई है शुगर फ्री मिठाई वैसे अगर आपकी भी पसंद है तो खर्चा करने के लिए भी तयार रहिए खजूर की शुगर फ्री बर्फी है 760 रुपए पर किलो अंजीर की मिठाई 920 रुपए पर किलो और सौफ, अलसी, काजू, बादाम और पिस्ते से बनी शुगर फ्री कनेडियन बर्फी है 800 रुपए पर किलो शुगर फी के अलावा कलेवा लड्डू भी लेकर आया है मेरी तरह जो लड्डू के फैन हैं उनके लिए मोती चूर का लड्डू सबसे हॉट फेवरेट रहता होगा मिझे तो बहुत पसंद है मोती चूर का लड्डू लेकिन कलेवा कह रहा है कि इस दिवाली इस लड्डू रेस में कुछ नए लड्डू शामिल हो गया है और इन नए लड्डू को जरूर श्राई कीजे क्योंकि यह मोती चूर से बिलकुल हटके हैं जैसे कि पंदारी लड्डू यह है आटे और गोंद का लड्डू या फिर शाही पिन्नी उडदाल का लड्डू या पंजीरी जो की है खालिस बेसन के लड्डू तो यानि अगर आपको भी लड्डू पसंद है तो यह से बाल जरा मोती चूर के लड्डू को ब्रेक दीजे और अपना ये कुछ नह लड्डू मिठाई के अलावा मीठे और नमकीन के कॉंबिनेशन पैक भी पॉपिलर गिप्ट्स बन रहे हैं 90 रुपए से लेकर 300 रुपए के प्राइस रेंज में मिठाई, नमकीन, कुकीज और चिक्की के कॉंबिनेशन लेकर आया है कलेवा वैसे 150 रुपए पर किलो के हिसाब से अचारी मठी यानि आचार फ्लेवर्ड मठी जिसमें अलग से आचार लेने की ज़रूरत नहीं है, काफी पसंद किया जा रहा है वैसे मिठाई और नमकीन जैसे दिवाली के रुटीन ओप्शन से हट कर कुछ गिफ्ट करना चाहते हैं, तो दिल्ली का एवरग्रीन स्वीज लाया है गुडीज का गिफ्ट हैमपर, जिसे अपनी पसंद और बजट दोनों के मुताबिक कस्टिमाईज किया जा सकता है चॉकलेट, फ्रूट जूस, जेली, सालिद डिप, चिप्स, चॉकलेट सिरप या फिर जो आप चाहें, सभी एक खुबसूरत पैकिंग में और वो भी एक सौसे लेकर 10,000 रुपए का हैमपर आपके लिए तयार किया जा सकता है हमपर के एक कॉमिनेशन है, जो घर में सब लोगों को पसंद आए तो इसमें के चॉकलेट भी है, जूसे भी है, तो एक हेल्डी फूजन किया जाता है इसकी कीमत तभी होती है या वाल्यव एडिशन तभी होती है जब आप इसको एक बढ़िया तरीए से पैक करके दो हमपर के अलावा चॉकलेट भी काफी पसंद किये जा रहे हैं शेसो रुपए पर किलो से लेकर दो हजार रुपए पर किलो के हिसाब से खुबसूरत डिबबे में पैक्ट चॉकलेट भी मिठाई की जगे ले रहे हैं ड्राइफ रुट्स भी दिवाली में गिफ्टिंग के लिए पसंद किये जाते हैं और इन्हें अलग-अलग स्टाइल में पैक करके एक इंट्रेस्टिंग लुक दिया जा सकता है पैकिंग भी आपके बजट के अनुसार हो सकती है 200 रुपै की पैकिंग से लेकर 1,000 रुपै सजावड की पैकिंग में लग सकते हैं जहां तक ड्राइफ फूर्ट का सवाल है वराईटी लाने कि लिए केवल ड्राइफ रूट या सिर्फ मिठाई की जगे आप fusion pack भी ले सकते हैं जिसे आपके budget में घाला जा सकता है नीचे के बिना त्योहार अधूरा है इसलिए combination pack अच्छा और थोड़ा किफायती विकल्ब है महिंगाई से तो बचा नहीं जा सकता लेकिन हाँ बचना ज़रूरी है खोए और मिलावटी सामान की दिवाली के सीजन में होने वाली काला बाजारी से तो इसके लिए हमारे दोनों ही मिठाई वालों ने दी है अपनी expert advice तो इन बातों का ख्यार रखिये और मनाईए खुशहाल दिवाली तो इस दिवाली कुछ कम मीठा हो जाए जी नहीं यह हम नहीं कहरें यह कहरें दिल्ली के मिठाई वाले इनका कहना है कि अब लोग कम मीठा खाने लगे हैं इसलिए जितनी मिठाईयां होती हैं उनमें अब कम ही मीठा आपको मिलेगा अब इसे क्यालरी कॉंशिस लोगों की पसंद केए या फिर जायके का समय के साथ बदलता हूँ अंदाज कि अब लोगों को कम मीठा पसंद आता है इसलिए शायद दिवाली के गिफ्टिंग में चॉकलेट, कुकीज और नमकीन जैसे नए आप्शन्स भी अब खूब पसंद लगे हैं तो खाये खूब सारा लेकिन कम मीठे वाला खाना और दिवाली मनाईए जोशोर के साथ प्रियांका संभाव दिल्ली सिग्निस डाइमंड जूलरी जीतो कॉंटेस्ट की पिछले हफ़ते की विनर है कुसुमान जली कुकार हर्याना से और इन्हें मिलती है लक्षमी ग्रूप की सिग्निस डाइमंड जूलरी हमारा आज का सवाल है किस NGO की दिवाली लैंप और दिये दिखाए गए आप अपना जवाब, अपना नाम, पता, फोटो और कॉंटाक नंबर के साथ smartshoppingatnetwork18online.com पर भेज सकते हैं तो आज के लिए बस इतना ही कैसे लगी आपको हमारी ये खास पेशकर्ष जरूर लिखकर भेजिए smartshoppingatnetwork18online.com पर आप चाहे तो हमें फेस्बुक पर भी जॉइन कर सकते हैं तो दिवाली की धेरो शुबकामनाओं के साथ फिलहाल मुझी दीजे इजाज़त हाजिर होंगे एक नए शो के साथ तब तक आप करते रहे खरेदारी समझदारी से happy shopping कि अपर रहें दो आपने कैसाव दो इजिए to be up, एक वक ले वे तोब दो आप एक pal. दंदिरस